हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है नई आशाएं हिंदी पाठमाला Class 7 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 9। जी हाँ, चैप्टर नंबर 9 भोर हुई कविता, जो कि पंडित रूपनारायण त्रिपाठी जी द्वारा रचित है। इस वीडियो में आपको इजी एक्सप्लेनेशन मिलेगी, सॉल्व बुक एक्सरसाइज के साथ वर्कशीट मिलेगी। ओके स्टूडेंट्स, नई आशाएं बुक के अभी तक मेरे चैनल पर पहले 8 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं बेटा। फिर भी अगर कोई क्वेरी रह जाती है आपको तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा अगर आपकी कोई अलग से डिमांड हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो आइए कविता को स्टार्ट करती हूँ। कविता का नाम क्या है? भोर हुई। यानी कि इस कविता में पंडित रूपनारायण त्रिपाठी जी ने माटी की महक से लेकर भारतीय संस्कृति की पूरी की पूरी झलक अपनी इस कविता में दिखा दी है। कविता में प्रातःकालीन दृश्य का मनमोहक मनमोहक वर्णन हुआ है। सुबह के टाइम पर जो दृश्य होता है बड़ा सुंदर तरीके से उन्होंने इस कविता में उसका जिक्र किया है। भोर होते ही, सुबह होते ही प्रकृति के वातावरण में परिवर्तन झलकने लगता है, परिदृश्य में परिवर्तन झलकने लगता है। आपको सब तरफ चेंजेस नजर आते हैं। क्या क्या चेंजेस नजर आते हैं आपको? सुबह होती है, गांव के लोगों में हलचल शुरू हो जाती है, सूर्य की किरणें नजर आने लग जाती हैं। रात में जो सपने देखे होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। फिर दूर पहाड़ों पर नज़र आती है आपको कोहरा जमा हुआ, राइट। फिर सुबह होते पेड़ों में आपको एक नई झलक नज़र आती है, एक नया संचार नज़र आने लग जाता है, पक्षी चहचहाने लग जाते हैं। तो इस तरह फसलों पर, पेड़ों पर क्या-क्या परिवर्तन आते हैं, पूरा इस कविता में जिक्र किया गया है। रात्रि के अंधकार में सोई प्रकृति के अंग अंग में उषा के आगमन के साथ सुबह जैसे ही होती है तो नई चेतना का संचार हो जाता है। तो एक नया जोश, एक नई उमंग से भरे संगीत में वातावरण का सृजन होता है। ओके, क्रिएट होता है एक नया वातावरण। भोर हुई पेड़ों की बीन बोलने लगी। तो कवि क्या कह रहे हैं? भोर हुई यानी कि सुबह होते ही पेड़ों की बीन बोलने लगी, पेड़ों में स्फूर्ति आ गई। कैसी स्फूर्ति? जैसे मानो कोई गीत गाने लगे हैं पेड़। पात पात हिले, पात पात होता है पत्ता पत्ता हिले, डाल डाल डोलने लगी। और ऐसा लग रहा है भोर होते ही पत्ता पत्ता हिलने लगा है, डाल डाल डोलने लगी है, यानी कि डालियों पर भी एक अजीब तरह की नवचेतना दिखाई दे रही है। कहीं दूर किरणों के तार झंझना उठे, दूर से सूर्य की किरणें, भोर के आते ही सूर्य की किरणें आती नजर आने लगी। ठीक है, सपनों के स्वर डूबे धरती के गान में। और रात्रि में जो हम सपने देख रहे थे वो अब खत्म हो गए। धरती ने क्या किया, एक नई राग, एक नया गीत सुनाना शुरू कर दिया। लाखों ही लाख दिए तारों के खो गए, लाखों की संख्या में, अर्थात तारे जो आसमान पर दिए के रूप में छाए हुए थे आसमान में जो तारे हैं वो उनको कवि ने दिए का रूप दे दिया है। तो लाखों की संख्या में कवि बता रहे हैं कि तारे जो आसमान पर दिए के रूप में छाए हुए थे अब वो कहीं खो गए। खो क्या गए, छिप गए वो। पूरब के अदरों की हल्की मुस्कान में कुछ ऐसे पूरब के गांव की हवा चली, खपरैलों की दुनिया आंख खोलने लगी। अदर होता है होंठ। कहता पूरब दिशा की बात हो रही है, पूरब के अदरों की हल्की मुस्कान में कि पूरब की दिशा से कुछ ऐसी हवा चली कि झोंपड़ियों में, ये जो बात हुई ना खपरैलों की दुनिया आंख खोलने लगी, झोंप झुग्गी झोंपड़ियों में जो लोग होते हैं, झोंपड़ियों में सोए हुए लोगों ने आंखें खोल ली। इस तरह पूरब दिशा में हवा चली। जमे हुए धुएं जमे हुए धुएं सी पहाड़ी है दूर की, काजल की रेखा सी कतार है खजूर की। देखिए रेखा सी कौन सा अलंकार है, सी लगा हुआ है, उपमा अलंकार है ये। सोने का कलश लिए उषा चली आ रही, माथे पर दमक रही आभा सिंदूर की। अब कलश क्या होता है, कलश, आभा क्या होती है, चमक। तो कहता है जमे हुए धुएं सी पहाड़ी है दूर की। अब कवि क्या बता रहा है, कवि कह रहा है कि भोर होते ही दूर विद्यमान पहाड़ी ऐसी नजर आ रही है जैसे, कैसी, जैसे घरों से निकलने वाला धुआं जमकर इकट्ठा हो गया हो। फिर काजल की रेखा सी कतार है खजूर की, खजूर के वृक्ष ऐसे लग रहे हैं एक कतार में खड़े हो गए हैं, एक पंक्ति में खड़े हो गए हैं, जैसे किसी ने आंखों में काजल लगा लिया हो। सोने का कलश लिए उषा चली आ रही, सोने का कलश यानी कि सुबह होते ही सुनहरे प्रकाश के साथ प्रभात की बेला ऐसे नजर आ रही है जैसे किसी स्त्री ने सोने का कलश उठा रखा हो। कंपैरिजन की है। माथे पर दमक रही आभा सिंदूर की, और ऐसे लग रहा है उस स्त्री के माथे पर, उस स्त्री के माथे पे नहीं, प्रभात की बेला जो है जैसे ही सुनहरे प्रकाश के साथ हमें नजर आ रही है तो ऐसे लग रहा है उसके माथे पर सिंदूर की दीप्ति चमक रही है। ओके, शोभा चमक रही है। धरती की परियों के सपनीले प्यार में नई चेतना नई उमंग बोलने लगी। कहता है धरती पर विद्यमान जो परियां हैं ना, उनके समान स्त्रियां जो प्यार भरे सपने देख रही थी वो भी अब जाग गई हैं, उनमें भी एक नई उमंग नई चेतना का संचार हुआ है। कुछ ऐसे भोर की ब्यार गुनगुना उठी, अलसाए कोहरे की बांस सिमटने लगी। ब्यार मतलब हवा, कोहरा मतलब कुहासा सा जो छा जाता है। तो कहता है कुछ ऐसे भोर की ब्यार गुनगुना उठी, सुबह के समय कहता है ऐसी हवा चली कि कोहरा समाप्त हो गया। अलसाए कोहरे की बांस सिमटने लगी। अलसाए कोहरे की यानी कि चारों ओर ऐसा लगने लगा जैसे सूर्य का प्रकाश नजर आने लगा है।
फिर नरम नरम किरणों की नई नई धूप में नई नरम नरम किरणें नजर आने लगी। और सुबह सुबह की नई नई जो धूप है वो किस पे छा गई? राहों के पेड़ों की छां लिपटने लगी, पेड़ों पर छा गई। क्या छा गई? सुबह सुबह की जो नई नई धूप है वो पेड़ों पे छा गई। लहराई माटी की धुली धुली चेतना, मिट्टी में कहता फिर से चेतना का संचार हो गया, उसमें फिर से जान आ गई। फसलों पर चूचुइया पांख तोलने लगी। चूचुइया पांख, चूचुइया मतलब एक पक्षी है, विशेष प्रकार का पांख होता है पंख। तो कहता है उसमें फसलों पर जो चूचुइया पक्षी है वो अपने पंख फैलाने लगी। तो इस प्रकार पेड़ों में भी नई स्फूर्ति आ गई। सपनों के स्वर जो रात्रि के अंधकार में खो गए, क्योंकि रात तो खत्म हो गई है, प्रभात बेला शुरू हो गई है। फिर अनगिनत तारे पूरब से नजर आने वाले सूर्य के प्रकाश में कई खो गए। गांवों की हवा चलने से लोग जाग गए। जो खजूर की कतार थी वो काजल की रेखा से दिखने लगी। तो कवि ने सूर्य के प्रकाश को सोने का कलश कह दिया। धरती पर जो विद्यमान परियों के समान स्त्रियां थी जो भोर में सपने देख रही थी, अब वो जाग गई। मिट्टी में फिर से क्या हो गया? चेतना का संचार, उसमें पुनः जान आ गई और फसलों पर चूचुइया पक्षी अपने पंख फैलाने लगी। और इसके अलावा झुग्गी झोंपड़ियों में रहने वाले लोग जो हैं, यानी कि किसानों के जो ग्रुप हैं, वो भी जाग गए। तो पूरा वर्णन रूपनारायण त्रिपाठी जी ने अपना इस कविता में कर दिया है कि किस प्रकार सुबह होने पर क्या क्या होता है। आई होप कविता समझ में आ गई होगी, एक दो बार सुनिएगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगी। अभ्यास कार्य में पहला क्वेश्चन है बेटा, पेड़ों की बीन बोलने लगी से कवि का क्या तात्पर्य है? तो ऊपर लिखकर दे दिया, इसका तात्पर्य है कि पेड़ों में नई स्फूर्ति का संचार हो गया। सपनों के स्वर कहाँ और कैसे खो गए? तो सपनों के स्वर रात के अंधकार में खो गए, क्योंकि रात तो खत्म हो गई और प्रभात बेला शुरू हो गई। पूरब के अधरों की हल्की मुस्कान से कवि का तात्पर्य क्या है? तो पर नीचे लिख दिया मैंने, लिखित के ऊपर लाइन लिखी हुई है, अनगिनत तारे पूरब से नजर आने वाले सूर्य के प्रकाश में कहीं खो गए। गांव की हवा चलने का क्या प्रभाव हुआ, उसके सामने ही लिखा है, गांव की हवा चलने से लोग जाग गए। आप पूरा आंसर लिखेंगे, ठीक है। लिखित में खजूर की कतार कैसे दिखती है? खजूर की कतार काजल की रेखा सी दिखती है। कवि ने सोने का कलश किसे कहा है? कवि ने सोने का कलश सूर्य के प्रकाश को कहा है। भोर की हवा का कोरे पर क्या प्रभाव पड़ा? तो आप लिखेंगे भोर की हवा से कोरा सिमट कर रह गया। प्रातःकाल में पहाड़ी दूर से कैसे दिखती है और क्यों? प्रातःकाल में पहाड़ जमे हुए धुएं के समान लग रहे थे। खपरैलों की दुनिया का अर्थ और कवि ने किरणों को नरम नरम और धूप को नई नई क्यों कहा है, ये आपको अगले पेज पर मिल जाएगा, ठीक है। भाव स्पष्ट करें, देख लो। धरती की परियों के सपनीले प्यार में नई चेतना नई उमंग बोलने लगी, यानी कि धरती पर विद्यमान परियों के समान स्त्रियां जो भोर में सपने देख रही थी अब वो जाग गई हैं। उसके बाद है लहराई मिट्टी की, ये आप क्वेश्चन देख लीजिए, खपरैलों की दुनिया का अर्थ क्या है, वही जो मैंने आपको बताया था। कवि ने किरणों को नरम नरम धूप को नई नई क्यों कहा है, तो आपके सामने ही है आंसर, क्योंकि प्रातःकालीन धूप कोमल होती है, ओके। उसके अलावा नेक्स्ट है आपके सामने भाव स्पष्ट करें का, लहराई माटी की धुली धुली चेतना फसलों पर चूचुइया पांख तोलने लगी। ऊपर लिख दिया है, मिट्टी में पुनः चेतना का संचार हो गया, पुनः जान आ गई, फसलों पर चूचुइया पक्षी अपने पंख फैलाने लगी। स्तंभ क के शब्दों को स्तंभ ख के शब्दों से मिलाइए। तो पेड़ की बीन, धरती के गान, तारों के दिए, सपनों के स्वर, किरणों के तार, कोहरे की बा। छा होनी चाहिए थी वैसे यहाँ पर। चलिए आगे है, सोचिए और लिखिए अपने अनुभव के आधार पर प्रातःकाल का वर्णन करना है, तो आप तो लिख ही सकते हैं, बहुत अच्छे से आपको बता दिए सुबह होते पेड़ों में क्या होता है, पत्ते पत्ते पर क्या असर पड़ता है, ये सारी चीज़ें मिल मिलाकर आपको लिख देनी है, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा क्वेश्चन था, प्रातःकाल में पहाड़ी दूर से कैसी दिखती है। पीछे मैं क्वेश्चन पढ़ रही थी, उसके बाद ना मैं नीचे वाला क्वेश्चन पढ़ने लगी, तो एक बार सुन लीजिएगा ध्यान से कि पहाड़ी दूर से ऐसे नजर आ रही थी जैसे घरों से निकलने वाला धुआं एकत्र होके जम गया हो, जमा हुआ। ये सेकंड लिखित का जो फोर्थ क्वेश्चन है ना, उसका आंसर बता रही हूँ कि दूर विद्यमान पहाड़ी ऐसे नजर आ रही है जैसे घरों से निकलने वाला धुआं जमकर इकट्ठा हो गया हो, ठीक है। उसके बाद है भाषा बोध में विशेषण और विशेष्य के जोड़े चुनने हैं। विशेषण क्या होता है? एडजेक्टिव, और जो उसकी विशेषता बता देता है वो हो गया विशेष्य। तो आबा सिंदूर, आबा क्या हो गई? शोभा हो गई, सुंदरता हो गई, है ना, तो सिंदूर हो गया। फिर नई चेतना, तो चेतना विशेष्य है, नई आपका एडजेक्टिव है, नरम आपका विशेषण है, किरणें आपका विशेष्य है, सपनीले विशेषण, प्यार विशेष्य, हल्की विशेषण, मुस्कान विशेष्य, लहराई माटी, लहराई विशेषण, माटी विशेष्य। तत्सम रूप, कलश का कलश, सपना का स्वप्न, इसी प्रकार सारे शब्दों के सामने आपको लिखकर दे दिए। काव्य सौंदर्य और सराहना, वैसे तो ऐसा क्वेश्चन आपसे पेपर में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी कविता में ऐसा कोई उदाहरण लिखना था तो कविता की एक एक लाइन मैंने लिखकर दे दी है जो इसका आंसर है। अपठित पद्यांश, चमकीले पीले रंग में अब डूब रही होगी, खेतों खेतों फूली होगी सरसों, हंसती होगी धरती। पद्यांश में कहता है किस ऋतु की बात हो रही है। पंचमी आज ढलते झाड़ों की इस ढलती दोपहरी में जंगल में नहा ओढ़नी पीली सुखा रही होगी धरती, इसके खेतों में खिलती है सिंगरी तरा गाजर कसूम, किससे कम है ये पली धूप में सोना धूल भरी धरती। तो पद्यांश में वसंत ऋतु की बात की गई है। धरती को कौन से मानवीय रूप में देखा गया है? बहु बेटियों के रूप में। नीचे लिखा है शहरों में बहु बेटियां हैं, सोने के तारों से पीली, सोने के गहनों से पीली, ये सरसों से पीली धरती। तो इस ऋतु में सब कुछ पीला पीला क्यों दिखता है? सरसों के पीले पौधे चारों ओर छा जाते हैं इसलिए।
आगे स्टूडेंट्स आपको दे दिया गया है वर्कशीट, ध्यान से वर्कशीट को देख लीजिए। अगर आपके स्कूल में ये वर्कशीट की बुक लगी हुई है ना, तो आप इनके आंसर भी आगे देख सकते हैं। भोर हुई, पहला क्वेश्चन है, कविता की पंक्तियां लिखनी थी जिनमें ये कहा गया, तो मैंने पंक्तियां लिखकर दे दी हैं। सेकंड क्वेश्चन में प्रातः होते ही निम्नलिखित क्या क्या करने लगे, यानी कि पेड़ क्या करने लगे तो सामने लिख दिया, तारे क्या करने लगे तो वो सामने लिख दिया। उसके बाद हवा क्या करने लगी वो सामने लिख दिया, किरणें क्या करने लगी वो सामने लिख दिया। तीन तीन पर्यायवाची लिखने थे तो धरती का पर्यायवाची तीन लिख दिया, प्यार का लिख दिया, राह, हवा और पेड़, सभी शब्दों के सामने लिख दिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे तत्सम शब्द और तद्भव शब्द पूछे थे। तत्सम होते जो संस्कृत के शब्द होते हैं, राइट। तो प्यार वैसे तद्भव में ही आना चाहिए, तत्सम में संस्कृत के शब्द हैं। प्यार, किरण, चेतना, उषा, आभा, स्वर के रहने दीजिए। तद्भव में धरती आ गई, छां आ गई, गांव, कलश, माथा और सपना। ओके, तो ये रहे आपके सामने क्वेश्चंस। कलश जो है आपका बेटा ये तत्सम है, कलश ये तत्सम है, और प्यार को इस तरफ लिख लीजिएगा, ठीक है। बस इन दोनों में डिफरेंस है, बाकी ओके। उसके बाद आपके सामने है कविता की पंक्तियां उद्धृत करते हुए अनुभव के आधार पे संध्या काल का वर्णन करना है। तो आप कविता में जहां जहां शाम का वर्णन आया वो लिख दीजिएगा। आपने कविता को तो ध्यान से सुन ही लिया है, इवनिंग टाइम लिख दीजिएगा, इवनिंग टाइम पे क्या होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन फिनिश। तो ये रहा आपका चैप्टर भोर हुई। ध्यान से सुनिए, ध्यान से पढ़िए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। फिर भी कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। लेसन टेन सौ सुनार की एक लुहार की, वो भी आपको जल्दी ही मिल जाएगा। Okay, good bye.